तो किसान भाईयो कुछ दिन पहले मैंने वीडियो बनाया था कि नारियल से और दांबे की छड़ से पानी चेक करवाया था और आप लोग को बताया था कि कुछ दिन बाद मेरे खेत में बोर की मसीन लग जाएगी तो आज मेरे खेत में बोर की मसीन लग गई है किसान भाईयो तो ये वीडियो इसलिए बनाया हूँ तो वीडियो को पूरी देखते रही है ताक कि आप जान पाएंगे कि मेरे खेट में पानी लिखला की नहीं और कितना प्रतें सक्सेस पूल रहा नमस्कार बंदे मातरम जेश राम सब्सक्राइब किसान भाईयो का आज के इस वीडियो में मैं अमन कोशिक स्वागत करता हूँ मेरे यूटूब चैनल ऑल्लाइन किशान में तो किसान भाईयो कुछ दिन पहले मैंने वीडियो कोनाई थि ऐसे कैसे पानी चैक्ट मे और मैंने बताए था कि यह कितना प्रतिसाथ सही है और अंदर विस्वास है तो आज आप देख सकते हैं कि मेरे खेट में जो बोर की मशी लगा हुआ है उसमें पानी लग भग लग भग पाँच एंच पाँच एच पी का बोर अराम से चल जाएगा और इस खनन में 140 फीट हुआ है और पानी भरपोर मातरे में निकल रहा है आप देख सकते हैं तो यही बताने के लिए आज की उल्यू में बनाया हूँ कि एक प्रकार से वो अन्देफिस्वाज भी नहीं है कुछ प्रतिसे तो उसको हम सही भी बान सकते हैं और कुछ प्रतिसेत किसमत की भी बात होती है तो आज की छोटे से वीडियो में आपको बताना चाहूंगा कि आप नारियल के साहता से अपने खेतों में पानी को चेक कर सकते हैं यह साबित हो गया क्योंकि मैंने गुल्दिक पहले वीडियो में आपको बैताया था और आप आज देख भी सकते हैं कि मेरे खेत में पानी कितनी वरफूर मात्रा मेरे कल रही है तो आसा करता हूं दोस्तों आज के वीडियो आपको पसंद आगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लालक लालक को सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए साथ में बेल आइकोन भी होगोच से दबा दीजिए ताकि आने वीडियो करोड़ पसंद आपको मिलते रहे मेरे इस चैनल में मैं केती किसानी से जुड़ी है समस्चाओं का समधान करता हूं तो प्लीस आप एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए शेयर रहां मंदे मातराम और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद